जय श्री राम मित्रों, आज इस वीडियो में आप जानेंगे कि Devashayani ekadashi kab hai, शुभ मुहूर्त क्या है, पारण का समय क्या है, कौन-कौन शुभ योग बन रहे हैं और इसका महत्व क्या है। सनातन धर्म में ekadashi व्रत का विशेष महत्व है। ekadashi व्रत के दिन जगत के पालनहार भगवान विष्णु की पूजा विधि विधान से की जाती है। मान्यता है कि जो लोग इस दिन भगवान विष्णु की पूजा सच्चे मन से करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। बता दें कि ज्येष्ठ माह के बाद आषाढ़ महीने की शुरुआत हो जाएगी और आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को Devshayani ekadashi मनाई जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Devshayani ekadashi के दिन से ही भगवान विष्णु चार महीने के लिए क्षीर सागर में शयन करने चले जाते हैं। चार महीने के बाद कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि के दिन निद्रा से बाहर आते हैं। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार Devshayani ekadashi से लेकर देव उठनी एकादशी तक यानी इन चार माह तक कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित हो जाता है। इन चार माह को चतुर्मासा के नाम से भी जाना जाता है। चतुर्मासा में कोई भी मांगलिक कार्य करना वर्जित होता है, क्योंकि इस चार माह में पूरी सृष्टि का संचालन देवों के देव महादेव करते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Devshayani ekadashi के दिन भगवान विष्णु के साथ माता पार्वती की भी पूजा की जाती है। जो लोग Devshayani ekadashi के दिन विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। आइए अब जान लेते हैं कि Devshayani ekadashi kab hai, शुभ मुहूर्त क्या है, पारण का समय क्या है, कौन-कौन शुभ योग बन रहे हैं और Devshayani ekadashi का महत्व क्या है। वैदिक पंचांग के अनुसार Devshayani ekadashi आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को रखी जाती है। इस साल Devshayani ekadashi की शुरुआत 16 जुलाई को शाम आठ बजकर तैंतीस मिनट से शुरू होगी और समाप्ति अगले दिन यानी 17 जुलाई को शाम नौ बजकर दो मिनट पर होगा। सनातन धर्म में उदया तिथि मान्य होता है, इसलिए Devshayani ekadashi का व्रत 17 जुलाई 2024 को रखा जाएगा। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो लोग 17 जुलाई को व्रत रखेंगे वे अगले दिन यानी 18 जुलाई को सुबह पांच बजकर पैंतीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर बीस मिनट के बीच में पारण कर सकते हैं। Devshayani ekadashi के पारण के दिन जरूरतमंदों को दान करना चाहिए, साथ ही भोजन भी कराना चाहिए। उसके बाद व्रत खोलते हैं तो दुगना फल की प्राप्ति होती है।
वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार devshayani ekadashi के दिन कई सारे शुभ योग बन रहे हैं। पहला शुभ योग सुबह सात बजकर पांच मिनट पर बनेगा। सत्रह जुलाई को सुबह सात बजकर पांच मिनट के बाद शुक्ल योग बनेगा। शुक्ल योग अगले दिन यानी अठारह जुलाई को सुबह छह बजकर तेरह मिनट पर समाप्त होगा। Devshayani ekadashi के दिन स्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग बनेगा। स्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग का निर्माण सत्रह जुलाई को सुबह पांच बजकर चौंतीस मिनट पर होगा और समापन अगले दिन यानी अठारह जुलाई को ब्रह्म बेला तीन बजकर तेरह मिनट पर होगा। अब जान लेते हैं devshayani ekadashi का महत्व के बारे में। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार devshayani ekadashi के दिन जगत के पालनहार श्री हरि विष्णु और धन की देवी माता लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा की जाती है। मान्यता है कि जो लोग सच्चे मन से devshayani ekadashi के दिन पूजा पाठ करते हैं उनकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाती है। साथ ही भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद भी मिलता है। Devshayani ekadashi के दिन दान पुण्य करना बेहद शुभ माना गया है। दान पुण्य करने से घर में कभी भी धन दौलत की कमी नहीं होती है। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।